Light vertical multi stage pump को हम high pressure pump भी बोल देते हैं। फोटो में आप देख सकते हो और इसकी एक नेम प्लेट है जिस पर इसकी कैपेसिटी, हेड, प्रेशर और आरपीएम ये सब लिखा है। बेसिक सी जानकारी है, अब बताएंगे इस वीडियो में। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका नाम जान लेते हैं, light vertical multistage centrifugal pump. Light vertical, देखिए लाइट तो इसलिए लिख दिया क्योंकि लाइट pump है, इससे बड़े भी pump आते हैं यानी कि हैवी pump भी आते हैं। अब वर्टिकल इसलिए लिखा है क्योंकि ये वर्टिकल में लगा है, वर्टिकल pump है। मल्टी स्टेज यानी कि इसके जो इंपेलर है वो बहुत सारे हैं, एक से ज्यादा अगर इंपेलर होंगे किसी भी pump में तो वो multistage pump कहलाएगा। और सेंट्रीफ्यूगल ये pump है क्योंकि ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पर वर्क कर रहा है, इसलिए ये centrifugal pump है। तो इसका पूरा नाम हो जाता है, जो Technical नाम है, light vertical multistage centrifugal pump. Basic सा इसको high pressure pump भी बोल देते हैं। अब जान लेते हैं इसकी जो प्लेट पर लिखा है, ये देखिएगा यहां पर लिखा है क्यू एच पी और इसके आरपीएम और इसका प्रेशर भी लिखा है। इसके प्रेशर के आगे मैक्सिमम लिखा है यानी कि पी मैक्स, तो इसका ये मैक्सिमम प्रेशर होता है। बेसिक सी जानकारी की तरफ चलते हैं। सीएनपी मेक यानी कि ये जो pump का ब्रांड है वो सीएनपी कंपनी है। इसके आगे इसका मॉडल आता है सीडीएल 10 और डैश 22। इसका क्या मतलब है, देखिए 10 कंपनी ने मॉडल में इसलिए लिखा है क्योंकि ये 10 एम क्यूब पर आवर के हिसाब से है, इसकी कैपेसिटी हो गई। और ये जो 22 लिखा है यानी कि इस pump में जितने भी इंपेलर है वो 22 है, इंपेलरों की संख्या 22 है, इसलिए इसका मॉडल बन के आता है टेन डैश ट्वेंटी टू। इसके बाद इसकी कैपेसिटी पर आते हैं। सब जानते हैं कि टेन एम क्यूब पर आवर यानी कि एक घंटे में 10 एम क्यूब पानी ये pump से निकाल देगा। 10 एम क्यूब का मतलब हो जाता है कि 10,000 लीटर, क्योंकि 10 एम क्यूब को अगर हम 1000 से गुना कर देंगे तो ये लीटर आ जाता है, यानी कि 10,000 लीटर पानी ये pump निकाल देगा। अब देखिए क्या इफेक्ट आता है क्यू और एच में, यानी कि इसका जो हेड है और क्यू, एक छोटा सा फिगर से समझते हैं। सपोज यहां से किसी से ये pump लगा है और यहां से ये पानी हमारा निकलेगा, यानी कि ये कोई पाइपलाइन जैसे ही निकलेगी तो यहां से 10 एम क्यूब निकल रहा है और हेड कितना जा सकता है 178 मीटर, यानी कि 178 मीटर ये ऐसे जा सकता है। लेकिन ये याद रखेंगे अगर मैं इसको 178 नहीं लेके जा रहा, मैं इसको 10 या 20 मीटर तक लेके जा रहा हूं, तो जो मेरी कैपेसिटी यानी कि कितनी थी 10 थी, ये 11 भी हो सकती है, 12 भी हो सकती है, यानी कि हेड जितना कम हो रहा है जिस हिसाब से कैपेसिटी बढ़ जा रही है। अब इसकी दूसरी तरफ बात कर लेते हैं कि अगर हेड बढ़ रहा है यानी कि एक जितना इसका हेड दिया है, मैं इसको बढ़ा दिया यानी कि इसको 200 ले गया तो इसकी कैपेसिटी घट जाएगी, यानी कि 10 एम क्यूब जितना लिखा है उससे कुछ ना कुछ कम हो जाएगी। और एक चीज और याद रखेंगे, हेड जो हमारा दे के रखते हैं ना, ये सीधी पाइपलाइन के लिए दे के रखते हैं। अगर हमारी पाइपलाइन बिल्कुल सीधी है तो कैपेसिटी 10 एम क्यूब और 178 मीटर जो इसका हेड है वो सीधी पाइपलाइन के लिए। अगर पाइपलाइन पर बैंड एल्बो लगे हैं यानी कि हॉरिजॉन्टल हो रही है, फिर वर्टिकल हो रही है, फिर हॉरिजॉन्टल हो रही है, फिर वर्टिकल हो रही है और डिस्टेंस भी ज्यादा है, तो वो 178 मीटर हाइट तक नहीं जाएगी, वो सिर्फ सीधी हाइट के लिए है। इसके आगे आ जाते हैं हम आरपीएम। ये 2900 आरपीएम का pump है और पी मैक्सिमम यानी कि इसका जो प्रेशर होगा मैक्सिमम वो 25 बार होगा। प्रेशर कहां से चेक करेंगे, जो pump की आउटलेट होगी यहीं से चेक करेंगे। ऐसा नहीं कि 10 मीटर लाइन को आगे लेके चले गए फिर वहां से प्रेशर देखेंगे तो प्रेशर कम हो जाएगा। पी मैक्सिमम इसीलिए pump पर दिया है। और जो मेरी ये वाला पी दिया है ये पावर को डिनोट कर रहा है, यानी कि मोटर कितने किलोवाट की लग रही है, 7.5 किलोवाट की इस पर मोटर लग रही है। ये इसकी नेम प्लेट पर लिखी हुई बेसिक सी जानकारी है। जानकारी थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टेक्निकल फिर मिलता है। तब तक के लिए।